Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज से हम न्यू टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं which is fraction and decimal. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बेसिक कॉन्सेप्ट ऑन फ्रैक्शंस और साथ में हम कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे जिनको हम सॉल्व करेंगे बहुत ही सिंपल आसान TRICKS के साथ। मैं आपको सजेस्ट करूंगा इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा because मैं आपको सिखाने जा रहा हूं बहुत ही मजेदार TRICKS, आपको बहुत मजा आएगा क्वेश्चन सॉल्व करने में। और अगर आपको कहीं पे भी कोई भी डाउट रहे, डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, वहां से आप मुझे अपना डाउट पूछ सकते हो। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पे जाइए, वहां पे सर्च करें Malik Tutorial, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक्स मिलेंगी जहां पे तमाम वीडियो लेक्चर्स आपको मेरे मिल जाएंगे विद सीक्वेंस। नो फ्रैक्शन क्या होता है? नो फ्रैक्शन रिप्रेजेंट करता है पूरे एक हिस्से को, या अगर हम कहेंगे तो इक्वल पार्ट्स में, एक हिस्से को हम इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, उसको हम फ्रैक्शन कहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास 8 है, ठीक है, तो 8 भी एक फ्रैक्शन है because ये पूरा पार्ट है। या हम 8 को डिवाइड करेंगे तो 8 के कैसे डिवाइड करेंगे, 8 बाई टू, ठीक है, 8 बाई फाइव, ओके, 8 बाई सिक्स, तो ये इसके क्या हो गए, हिस्से हो गए, तो इसको हम कहते हैं फ्रैक्शन। ओके, एक चीज आपने याद रखनी है कि अपान में जो है जीरो नहीं होना चाहिए, because अगर अपान में जीरो होगा तो वो क्या बनेगा, not defined बनेगा। अब फ्रैक्शन का ओरिजिन कैसे हुआ? जब हमारे पास कोई चीज होती है, ठीक है, जैसे हमारे पास एक एप्पल है, ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमें इस एप्पल को दो लड़कों में तकसीम करना है। तो अगर हमें इस एप्पल को दो बॉयज के अंदर तकसीम करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें फ्रैक्शन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। मतलब 1 को हम डिवाइड करेंगे 2, तो इसका मतलब एक को भी वन अपॉन टू आधा मिलेगा और दूसरे को भी मिलेगा वन अपॉन टू। तो this is called fraction. Now fraction का जो ऊपर वाला हिस्सा होता है ना, जैसे हमने लिखा वन बाई टू, तो जो ये ऊपर वाला हिस्सा होता है ना, इसको हम कहते हैं न्यूमरेटर। क्या कहते हैं हम? न्यूमरेटर। इसको सारे को नोट डाउन कीजिएगा आप, न्यूमरेटर, because ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और जो नीचे वाला है ना, इसको हम कहते हैं डिनोमिनेटर। ठीक है, कभी कभार बच्चों को क्या होता है, इसमें टपला हो जाता है याद रखने में। आपने क्या कैसे याद रखना है, इसके आपको मैं ट्रिक बताऊंगा। D, D for down, D for denominator. Down मतलब नीचे वाले को, ठीक है, तो नीचे वाले को कहते हैं डिनोमिनेटर और ऊपर वाले को हम कहते हैं न्यूमरेटर। ओके, अब हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ फ्रैक्शंस। Now पहली टाइप्स हमारे पास क्या है, हमारे पास है प्रॉपर फ्रैक्शन। अब प्रॉपर फ्रैक्शन किससे कहते हैं? A fraction whose numerator is less than denominator. एक फ्रैक्शन को प्रॉपर तब कहते हैं जब उसका जो न्यूमरेटर है ना वो छोटा हो एज कंपेयर टू डिनोमिनेटर। जैसे फॉर एग्जांपल वन बाई टू, तो यहां पे जो न्यूमरेटर है वो छोटा है और डिनोमिनेटर बड़ा है, इसको हम क्या कहेंगे? प्रॉपर फ्रैक्शन। एक और एग्जांपल लेता हूं, टू बाई थ्री, ठीक है। यहां पे देखो जो न्यूमरेटर है वो छोटा है और डिनोमिनेटर क्या है? बड़ा है, ठीक है। ये भी हमारे पास प्रॉपर फ्रैक्शन हो गई। या हमारे पास हो गया नाइनटीन बाई ट्वेंटी, ये क्या हमारे पास है? ये भी हमारे पास प्रॉपर फ्रैक्शन है, बिकॉज जो न्यूमरेटर है वो छोटा हो गया और डिनोमिनेटर बड़ा हो गया। ओके, तो इसी से हमारे पास दूसरी टाइप निकल गई, तो उसको हम कहते हैं इंप्रॉपर फ्रैक्शन। अब इंप्रॉपर फ्रैक्शन क्या होती है? वो फ्रैक्शन जब न्यूमरेटर इक्वल हो या बड़ा हो। यहां पे क्या हो गया था? छोटा हो गया था। अब यहां पे क्या हो गया? बड़ा हो गया। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास हो गया फोर बाई थ्री, अब यहां पे जो न्यूमरेटर है वो बड़ा हो गया, तो ये कहते हैं इसको इंप्रॉपर फ्रैक्शन। ओके, या आप देखो टेन बाई थ्री, ठीक है, तो ये भी हमारे पास होगी इंप्रॉपर फ्रैक्शन। या देखो हम ट्वेंटी बाई नाइनटीन। ओके, अब यहां पे एक सवाल उठता है कि हम इसको इंप्रॉपर क्यों कहते हैं और इसको प्रॉपर क्यों कहते हैं? इसको हम प्रॉपर इसलिए कहते हैं बिकॉज यहां से आगे हम इसको सॉल्व नहीं कर सकते हैं, ठीक है। बट जो इंप्रॉपर फ्रैक्शन है ना, इसको हम फर्दर सॉल्व कर सकते हैं, इसीलिए हम इसको इंप्रॉपर फ्रैक्शन कहते हैं। अब इंप्रॉपर फ्रैक्शन को कैसे फर्दर सॉल्व करें, तो इससे हमारे पास नई टाइप आ गई, उसको हम कहते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन, ठीक है। अब जो मिक्स्ड फ्रैक्शन होती है ये कैसे होती है? An improper fraction can be expressed as a whole number and a proper fraction. अब जो हमारे पास ये इंप्रॉपर फ्रैक्शन थी ना, इसको हम एक्सप्रेस कर सकते हैं होल नंबर से, ठीक है, और एक प्रॉपर फ्रैक्शन के साथ, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास था फोर बाई थ्री, ये हमारे पास क्या था? ये इंप्रॉपर फ्रैक्शन था। अब हम इसको क्या करेंगे, इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करेंगे, हम करेंगे डिवाइड। फोर बाई थ्री का मतलब डिवाइड ही होता है ना, तो हम करेंगे इसको डिवाइड, तो थ्री वन जार थ्री, हमारे पास रिमाइंडर क्या आया, वन आया, ठीक है। तो इस रिमाइंडर, जो हमारे पास रिमाइंडर आया ना, जो बच गया, इसको हम लिखते हैं यहां पे, ठीक है। और जिससे हमने मल्टीप्लाई किया, मल्टीप्लाई किया था मतलब डिवाइड हम जिससे हमने किया था वो था थ्री, तो थ्री को हो गया है। और जो हमारे पास क्वोशंट आ गया, ठीक है, ये इसको हमने लिखना है यहां पे, तो ये हमारे पास हो गई मिक्स्ड फ्रैक्शन। ओके, या हमारे पास दूसरा ले लो, ये हमारे पास था टेन बाई थ्री, तो टेन बाई थ्री, तो इसको मैं कैसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करूंगा, तो देखिए यहां पे हम डिवाइड करेंगे, टेन थ्री, थ्री थ्री जार नाइन, ठीक है, हो गया वन। हम बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे, अब ये मत समझिएगा ये इजी है, अभी हम हाई लेवल की तरफ भी जाएंगे। तो हमारे पास क्या आ गया, अब देखिए जो यहां पे आता है उसको हम यहां लिखते हैं, जो यहां होता है उसको यहां लिखते हैं, और क्वोशंट ये हो गया। तो ये हो गया हमारे पास मिक्स्ड फ्रैक्शन। अब मिक्स्ड फ्रैक्शन में ये हो गया हमारे पास होल नंबर, और ये जो आगे है ये हमारे पास होगी प्रॉपर फ्रैक्शन। ओके, तो हेंस जिसको हम कहते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन, इसको हम कहते हैं इंप्रॉपर फ्रैक्शन, और इसको हम कहते हैं प्रॉपर फ्रैक्शन। होप आपको समझ आ गया।
अब हम डिस्कस करेंगे addition and subtraction of fraction. इस टॉपिक में मैक्सिमम स्टूडेंट को प्रॉब्लम रहती है, उनको एडिशन और सब्ट्रैक्शन करना नहीं आता है। तो देखिए मैं बहुत ही इजी तरीके से समझाऊंगा, हंड्रेड परसेंट आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा। तो let us take an example, बहुत ही सिंपल एग्जांपल से लेते हैं। Four by five plus three by seven, ठीक। तो आपने क्या करना है, आपने सबसे पहले इन दो का एलसीएम निकालना है, ठीक। तो हमने एलसीएम निकालना सीख लिया है, प्रीवियस वीडियो में हमने निकाल, जो एलसीएम निकालना है वो सीख लिया है। हम कैसे निकालते हैं, अब इस वक्त हमें पता है ये भी प्राइम नंबर है, ये भी प्राइम नंबर है। जब हमारे पास प्राइम नंबर होते हैं ना तो उनका एलसीएम कैसे निकालते हैं, डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके, ठीक है। तो डायरेक्ट से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा सेवन फाइव जार थर्टी फाइव, ठीक, ओके। अब हमें करना क्या है, जो फाइव है ना इसको हमने थर्टी फाइव बनाना है। तो वो कैसे बनाएंगे, वो हम बनाएंगे फाइव मल्टीप्लाई बाई सेवन, ठीक है। तो फाइव सेवन जार थर्टी फाइव, तो जो हमने नीचे मल्टीप्लाई किया ना उसी को ऊपर भी करो मल्टीप्लाई, ठीक, प्लस अब सेवन को इसको भी थर्टी फाइव बनाना है, तो इसको थर्टी फाइव बनाने के लिए हम करेंगे क्या, सेवन मल्टीप्लाई बाई फाइव, ठीक है, सेवन फाइव जार थर्टी फाइव, तो ऊपर भी कर दो मल्टीप्लाई, ठीक। तो हमारे पास क्या आएगा, seven four are twenty eight upon thirty five नीचे आएगा, प्लस फाइव थ्री जार फिफ्टीन अपान में थर्टी फाइव, ठीक है। तो अब नीचे पे एक दोनों सेम है तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो ऊपर वाले को सीधा प्लस कर दो आप, तो ट्वेंटी एट प्लस फिफ्टीन कितना होता है, ये होता है हमारे पास forty three by thirty five. तो this is the required answer, okay. यहां पे मुझे एक चीज भूल गया आपको बोलना, वो है equivalent, E Q U I V A, equivalent fraction. Now equivalent fraction क्या होता है, देखिए let us suppose that one upon two है और आपसे कहा गया कि इसके इक्वल आप फ्रैक्शन लिखो, तो इसके इक्वल कितनी फ्रैक्शन बनेगी, इन्फिनाइट फ्रैक्शन बनेगी। कैसे बनेगी, आपने क्या करना है, जो ऊपर मल्टीप्लाई करोगे जैसे थ्री तो नीचे भी थ्री करो मल्टीप्लाई, तो is equal to three one jar three, three to jar six, ये इसके इक्विवेलेंट है। अगर कोई और लिखनी है तो one by two multiply by four multiply by four, four one jar four, four to jar four, इसी तरह से आप इन्फिनाइट फ्रैक्शन लिख सकते हो इक्विवेलेंट, ओके। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, three by four plus five by eight plus nine by twenty four, ठीक है। इस वक्त क्या करना है, हमने एलसीएम फाइंड करना है। तो एलसीएम के लिए हम क्या फाइंड करते थे, देखिए हम देखते थे सबसे बड़े नंबर को, ठीक, सबसे बड़ा नंबर। अब हमने देखना है क्या ये इसको डिवाइड कर रहा है, तो बिल्कुल एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, और ये इसको डिवाइड कर रहा है फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो हमारे पास एलसीएम क्या आ गया, ट्वेंटी फोर आ गया। इसका मतलब हम इसको डायरेक्ट लिखेंगे यहां पे ट्वेंटी फोर, ठीक। अब हमें फोर को क्या मल्टीप्लाई करना है ताकि ट्वेंटी फोर आए, तो फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो उसको ऊपर से भी मल्टीप्लाई करो, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, डायरेक्ट कर रहा हूं मैं अब इस तरह से फोर फोर थ्री जार ट्वेंटी फोर, ठीक है, तो ऊपर भी करो मल्टीप्लाई थ्री, फाइव थ्री जार फिफ्टीन, ठीक, प्लस इस तरह से ट्वेंटी फोर को वन से, तो ऊपर भी वन से, नाइन वन जार नाइन, ओके, तो इसको आप प्लस करो तो ये कितना बनेगा हमारे पास, ये हमारे पास बनेगा forty two upon twenty four. तो इसको आप सिंप्लीफाई कर सकते हो, ठीक है, तो सिंप्लीफाई कैसे करोगे, तो ये टू से होता है ट्वेंटी वन टू जार और ये होता है ट्वेल्व से, हमारे पास twenty one by twelve, this is the required answer. अब हम लेते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन का क्वेश्चन। देखिए thirty three is to three by seven, इसका मतलब क्या है कि हम सेवन को इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं फिर इसके साथ प्लस करते हैं तो हमारे पास बनेगी सिंपल फ्रैक्शन। बट यहां पे हम क्या करेंगे, यहां पे हम ऐसे नहीं करेंगे, यहां पे हम बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से करेंगे। वो कैसे करेंगे, आपने यहां पे थर्टी थ्री है, यहां पे वन फोर्टी फाइव है, यहां पे नाइन है, इन तीन को आपने साइड पे प्लस करना है। कैसे, यानी कि thirty three plus one forty five plus nine, ठीक। उसके बाद जो फ्रैक्शन वाले हैं ना उनको साइड में प्लस करो, तो three by seven plus two by seven plus two by seven, okay. तो इसको जब प्लस करोगे तो आपके पास क्या आएगा, फटाफट से प्लस कर दो, हमारे पास आता है वन एटी सेवन प्लस, ठीक है। अब देखो यहां पे बिल्कुल सेम है नीचे से, तो इसका मतलब ऊपर से हमें सीधा प्लस करना है, तो थ्री फाइव एंड सेवन, तो सेवन बाई सेवन, ये और ये कैंसिल आउट हो गया, वन बचेगा हमारे पास one eighty seven plus one, तो हमारे पास one eighty eight, which is the required answer. तो हमारे पास जो यूजुअल मेथड है, अगर वैसे करते तो वैसे काफी ज्यादा टाइम आपको कंज्यूम होता है। ऐसे इसको पहले इसको और इसको मल्टीप्लाई करना था, इसके साथ प्लस करना था, फिर इसको, फिर इसको, फिर काफी टाइम लगता आपको। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है three is to one upon three, four is to one upon two plus one is to one upon four plus two is to one upon two. इसको फटाफट से सॉल्व करिएगा, ठीक है। तो हम कैसे इसको सॉल्व करते हैं, हमारे पास दो मेथड है, या तो हम यूजुअल मेथड लगाएंगे या हम ट्रिक से करेंगे, ठीक है। तो इसको हम यूजुअल मेथड से करते थे ताकि वो भी आपको समझ आए। तो थ्री थ्री जार नाइन, ठीक है, इसको इसको मल्टीप्लाई करो, प्लस ऊपर से करो, थ्री थ्री जार नाइन प्लस वन टेन, तो ten by three plus four two jar eight, eight plus one nine, nine by two plus four one jar four और plus one five by four plus two two jar four, four plus one five, five by two, ठीक है। इसको जिस, जैसे मैंने इसको ऐसे किया ना, वैसे भी आपने करना है और आपने मुझे बताना क्या आंसर सेम आया या नहीं आया, ठीक। तो कैसे करेंगे हम इसको, अब हमने क्या करना है, इसका एलसीएम निकालना है। तो एलसीएम कैसे निकालेंगे, देखिए सबसे बड़ा हमारे पास नंबर कौन सा है, फोर है। अब हमने देखना है क्या बाकी नंबर इसको डिवाइड कर रहे हैं या नहीं कर रहे। अब टू इसको डिवाइड कर रहा है, ठीक है, ये वाला टू भी इसको डिवाइड करेगा, ठीक है। अब सिर्फ थ्री इसको डिवाइड नहीं कर रहा है, तो हम क्या करेंगे, थ्री और फोर का एलसीएम निकालेंगे। थ्री और फोर का हम जानते हैं जो थ्री है ना वो प्राइम नंबर है, ठीक। तो जब प्राइम नंबर कोई आएगा उस केस में हम सिर्फ मल्टीप्लाई करते हैं, तो फोर थ्री जार ट्वेल्व, फटाफट हमने ट्वेल्व लिखा, ठीक है। अब हम थ्री को क्या मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेल्व आएगा, तो थ्री फोर जार ट्वेल्व, तो ऊपर से भी फोर मल्टीप्लाई करो, फोर टेन जार फोर्टी प्लस इसको हम करेंगे सिक्स से मल्टीप्लाई तब ट्वेल्व आएगा, ठीक है। तो ऊपर से सिक्स करो तो नाइन सिक्स ज़ार फिफ्टी फोर प्लस फोर को क्या मल्टीप्लाई करोगे थ्री, तो ऊपर से भी थ्री, ठीक। तो यहां से सिक्स, ऊपर से भी सिक्स, ठीक, आ रही है समझ। तो ये हमारे पास कितना बनेगा, ये हमारे पास बनेगा one thirty nine upon twelve, ठीक। अगर इसको आप मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना चाहते हो तो कर सकते हो, फटाफट से यहाँ पे डिवाइड करो one thirty nine upon twelve, ठीक है। तो इसको कैसे कर सकते हो, ट्वेल्व वन जार ट्वेल्व, यहाँ पे ट्वेल्व वन जार ट्वेल्व, यहाँ पे आपके पास बचा सेवन, तो हमारे पास क्या आएगा, जो यहाँ है उसको ऊपर लिखते हैं, ठीक, तो जो यहाँ पे है उसको नीचे और ये ऐसे। This is the required answer. देखिए नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है। अब इस वक्त हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे, डायरेक्ट करेंगे। हम क्या करेंगे, देखिए इसको थर्टीन, सेवनटीन, ट्वेंटी वन, फिफ्टीन और ट्वेल्व इनको हम प्लस करेंगे, और यहां पे हम इस वक्त प्लस नहीं लिखेंगे, बिल्कुल इसी तरह से और हम इसको सॉल्व करेंगे विदाउट पेन। देखिए थर्टीन प्लस सेवनटीन कितना होता है, सेवनटीन प्लस थ्री कितना, twenty, twenty, twenty plus one thirty, ठीक है। थर्टी तो ट्वेंटी कितना होता है, fifty plus one fifty one, fifty one plus fifteen कितना होता है, फिफ्टी सिक्स और टेन सिक्सटी सिक्स, ठीक है। तो इस तरह से सिक्सटी सिक्स एंड टू कितना होता है, ये होता है सिक्सटी एट, टेन सेवेंटी एट। तो हम इसको कैसे लिखेंगे, सीधा डायरेक्ट करके हमारे पास बनेगा सेवेंटी एट प्लस, अब जो फ्रैक्शन वाले हैं ना, अब जो फ्रैक्शन वाले हैं इनको हम सेपरेट लिखेंगे, तो इनको कैसे लिखेंगे, हो गया थ्री बाई फोर, ठीक है, plus two by seven plus one by four, ठीक है, plus five by seven plus two by three, okay. तो इसको फटाफट सॉल्व कीजिएगा। अब देखिए यहां पे हमारे पास फोर है, यहां पे भी फोर है, तो जो फोर फोर वाले हैं ना इनको साथ में प्लस करो, ठीक है, यहां से आपको इजी हो जाएगा, सेवेंटी एट प्लस। अब देखिए यहां पे भी फोर है, यहां पे भी फोर है, इसका मतलब ऊपर वालों को हमने सीधा प्लस करना है, थ्री प्लस वन फोर, तो हमारे पास आ गया फोर बाई फोर प्लस, जिनका डिनोमिनेटर सेवन सेवन है उनको देखो, ये भी सेवन है, ये भी सेवन है, तो नीचे से सेम दोनों का है, तो ऊपर से हम सीधा प्लस करते हैं ना फिर, तो टू प्लस फाइव तो सेवन प्लस, अब बचा हमारे पास टू बाई थ्री, तो इसको लिखेंगे टू बाई थ्री ऐसे, ठीक। अब देखो ये और ये कैंसिल, ये और ये कैंसिल, तो हमारे पास आएगा यहां पे भी वन रहेगा, यहां पे भी वन रहेगा, तो seventy eight plus one seventy nine, seventy nine plus one हो गया eighty, eighty plus two by three, ठीक है, तो eighty plus two by three. अब देखिए हमारे पास जो है ना ये, ये thirteen is to three by four, तो इसका मतलब क्या होता था, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं thirteen plus three is to four, because इसको इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं फिर जाकर इसको ऐसे प्लस कर सकते हैं, तो वही यहां पे भी बन गया, ठीक है। तो इसका मतलब इसको हम ऐसे लिख सकते हैं eighty is to two by three, which is the required answer.
अब हम कुछ क्वेश्चन सब्ट्रैक्शन के भी करते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने सब्ट्रैक्शन लिया है, हम क्या करेंगे, अब देखिए यहाँ पे 46, यहाँ पे माइनस है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, माइनस करने का पढ़ना, माइनस करना पड़ेगा, सॉरी 46 माइनस 14, ठीक है, करो 46 माइनस 14 कितना होता है। अब देखिए, अ, 6 से 4 निकालोगे क्या बचेगा 42, फिर 10 निकालोगे बचेगा 32, ठीक है, फिर आप माइनस करो 21, अब 32 माइनस 21 कितना होता है, अब पहले 1 निकालोगे आपके पास बचेगा 31, ठीक है, फिर 31 में से 20 निकालो तो हमारे पास बचेगा 21 और 11, तो हमारे पास क्या आएगा 11 आ गया, ठीक है। ये कैलकुलेशन आपको सीखना है ताकि आपको कम समय लगेगा एग्जामिनेशन में, ओके। उसके बाद बच गई ये, तो इनको आप करो plus two by nine minus five by three बचा था और यहाँ पे माइनस फोर बाई नाइन, ठीक। तो इसको करो। अब देखिए यहाँ पे एलसीएम क्या आएगा, यहाँ पे हमारे पास 11 प्लस एलसीएम यहाँ पे आएगा 9, ठीक, क्योंकि सबसे बड़ी रकम यही है और 3 इसको डिवाइड कर रहा है, तो देखिए यहाँ पे 2 माइनस, अब 3 को क्या मल्टीप्लाई करोगे 9 आएगा, 3 को हम 3 मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, फाइव थ्री सर फिफ्टीन माइनस फोर, ठीक। तो यहाँ पे हमने क्या करना है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे प्लस वाला एक है, ठीक है, और माइनस वाले 2 हैं। अब क्या करोगे, सबसे पहले आप इसको कोई सा भी लो लो, ये दो ले लो, ठीक है, माइनस फिफ्टीन माइनस फोर, तो माइनस माइनस प्लस होता है, ठीक है, तो फिफ्टीन प्लस फोर कितना होगा हमारे पास बनेगा माइनस नाइनटीन, बिकॉज बड़े के साथ माइनस है इसलिए माइनस आ गया, ठीक है। अब इसको इसके साथ माइनस करोगे तो हमारे पास बनेगा इलेवन माइनस, बिकॉज बड़े के साथ माइनस है इसलिए माइनस आएगा, सेवनटीन बाई नाइन, ओके। तो इसको क्या करोगे आप, इसको इसको मल्टीप्लाई करो, नाइन इलेवन सर नाइनटी नाइन, तो ninety nine minus seventeen upon nine, ठीक है, तो ये हमारे पास बनेगा एट्टी टू अपान नाइन, ठीक। तो ये हो गया हमारे पास रिक्वायर्ड आंसर। अगर आप फ्रैक्शन में लाना चाहते हो तो हमारे पास है eighty two nine, nine nine jar eighty one, one बचा तो one nine is to nine upon one, this is the required answer. Now friends, अब आते हैं हम क्वेश्चन पे जो कि आपसे एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं। हमारे पास पहला क्वेश्चन है, the sum of digits of a two digit number is 9। हमारे पास दो डिजिट नंबर है, उनको जब हम प्लस करते हैं तो वो 9 आता है। जैसे हमारे पास ऑप्शन में दिया है 36 एक टू डिजिट नंबर है, इन दो को प्लस करो 6 प्लस 3 9, बट हमारे पास हम यहीं से इसको कर सकते थे, लेकिन हमारे पास चारों ऑप्शन है, उन सब का सम 9 ही आ रहा है। 63 का भी 9, 45 का भी 9 और 54 का भी 9 आ रहा है। अब देखिए, if the fraction formed by taking 9 less than number, ठीक है, फिर क्या किया गया है, वो फ्रैक्शन बनाई गई है, एक नंबर से फ्रैक्शन बनाई गई है, उसमें 9 कम किया गया है न्यूमरेटर से, ठीक है, और 9 को बढ़ाया गया है डिनोमिनेटर से, और वो जो फ्रैक्शन बन रही है वो बन रही है three by four. Let us suppose that हमारे पास जो नंबर है वो है एन, ठीक है। अब ये जो नंबर एन है ना, इसके जो न्यूमरेटर है वहां पे 9 कम किया गया है। देखिए Taking nine less than the number as numerator, ठीक है, तो हम लिखेंगे एन माइनस नाइन, ओके, अपन अब जो डिनोमिनेटर होता है वो नीचे में होता है, ठीक है, तो डिनोमिनेटर में क्या किया गया है, and nine more than the number as denominator, जो नाइन है ना उसको ज्यादा लिया गया है डिनोमिनेटर में, तो ठीक है हम लिखेंगे एन प्लस नाइन। और ये जो फ्रैक्शन है ना ये किसके बराबर रिड्यूस हो रही है, ये हो रही है थ्री बाई फोर, तो हम लिखेंगे इसको थ्री बाई फोर। बस हमारा काम हो गया, हमने वो नंबर फाइंड करना है। ओके, तो हमारे पास क्या आ गया, हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको ऐसे इसको ऐसे कर देंगे, तो हमारे पास क्या बनेगा, देखिए इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो बनेगा फोर एन माइनस, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे बनेगा नाइन फोर ज़ा thirty six is equal to, इसी तरह से इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करो, पहले थ्री को एन के साथ तो बनेगा थ्री एन, ठीक, और नाइन को थ्री के साथ, नाइन थ्री ज़ा twenty seven plus twenty seven. Okay, हम जानते हैं कि जो वेरिएबल वाले होते हैं वो वेरिएबल के साथ ही प्लस या माइनस होते हैं, जो एन वाला है ना वो एन के साथ ही प्लस या माइनस होगा, इसलिए हम जो एन है जो राइट साइड में इसको लेफ्ट साइड शिफ्ट करेंगे, तो हम लिखेंगे four n minus three n. अब हमने माइनस क्यों लिखा, because इसने अपनी जगह यहां से छोड़ दिया, is equal to twenty seven, twenty seven अपनी जगह पे है, इज इक्वल टू को इधर ही है, ठीक है। अब देखिए यहां पे थर्टी सिक्स है, माइनस थर्टी सिक्स, इसको शिफ्ट करेंगे हम राइट साइड, तो ये बनेगा प्लस थर्टी सिक्स। ओके गाइस, तो यहां पे हमारे पास बनेगा एन माइनस करके एन बनेगा इज इक्वल टू, इसको प्लस करो तो ये हमारे पास प्लस करके बनेगा सिक्सटी थ्री, ठीक, तो हम लिखेंगे सिक्सटी थ्री, तो sixty three is the required answer. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, क्वेश्चन को समझना है। क्वेश्चन क्या बोल रहा था, दो नंबर है उसका सम नाइन है, तो देखिए सिक्स प्लस थ्री इसका सम नाइन आ गया। उसके बाद इसको क्या किया गया है, जो नंबर है ना उसके फ्रैक्शन में से नाइन कम किया गया है न्यूमिरेटर से, ठीक है, और नाइन को बढ़ाया गया है, ज्यादा लिया गया है डिनोमिनेटर से, और वो फ्रैक्शन बनती है थ्री बाई फोर। तो हमने इसको ऐसे लिख दिया, फिर इसको सिंप्लीफाई करके हमने फाइंड कर दिया वो नंबर। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक सिखाऊंगा, बहुत ही मजेदार ट्रिक है। देखिए यहां पे क्या लिखा है, in office five upon twelfth part employee are officer grade. हमारे पास एक ऑफिस में five upon twelfth part employee का ऑफिसर ग्रेड है, two upon fifth part employee का क्लर्क ग्रेड है, और रिमेनिंग फिफ्टी फाइव एम्प्लॉयज जो है एमटीएस ग्रेड के। ठीक है, हमने फाइंड करना है total number of employees in the office. आपको एक चीज याद रखनी है, जब हमारे पास इंप्रॉपर फ्रैक्शन होती है, इंप्रॉपर फ्रैक्शन मतलब जिसका डिनोमिनेटर बड़ा है और न्यूमरेटर छोटा है, जैसे फॉर एग्जांपल वन बाई टू, ठीक है। अब हमारे पास क्या होता है, जो इंप्रॉपर फ्रैक्शन होती है ना, इसका सबसे बड़ा नंबर होता है वन, because देखिए one upon two plus one upon two करोगे आप, वन अपान हंड्रेड भी लो तब भी ये वन से छोटा है, ठीक है। तो इसका सबसे बड़ा नंबर क्या होता है, वो वन होता है। ओके, ये चीज आपने याद रख दी।
अब आते हैं हम क्वेश्चन पे। जब भी आपको इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे उनको आपने कैसे करना है, आपने ये ये, ये आपने यहां पे सर्कल ड्रा किया, ठीक है। अब आपने क्या करना है, जो यहां पे है ना इसको आप लिखो फाइव बाई ट्वेल्व, बीच में लाइन दे दो, और उसके बाद यहां पे आ गए five two upon fifth part employee क्या कर रहा है, क्लर्क ग्रेड है, तो हम लिखेंगे टू बाई फाइव। ओके, अब आपने क्या करना है, इन दोनों का एलसीएम निकालना है, फाइव और ट्वेल्व का। अब हम जानते हैं फाइव हमारे पास प्राइम नंबर है, तो जब प्राइम नंबर हो तो एलसीएम क्या निकलेगा, एलसीएम मल्टीप्लाई करके निकलता है, तो ट्वेल्व फाइव जार सिक्सटी। ओके, तो ये हो गया हमारे पास। ओके, अब आपने क्या करना है, फाइव अपन ट्वेल्थ पार्ट सिक्सटी का निकालना है, तो वो कैसे निकालोगे, वो हम निकालते हैं five upon twelve multiply by sixty, ऐसे करके निकालते हैं। ओके, अब देखिए ट्वेल्व वन जार ट्वेल्व, ठीक है, ट्वेल्व फाइव जार सिक्सटी, फाइव फाइव जार ट्वेंटी फाइव, तो आपने यहां पे लिखना है ट्वेंटी फाइव, ठीक है। उसके बाद इसी तरह से टू अपन फिफ्थ पार्ट आपने निकालना है सिक्सटी का, वो कैसे निकालोगे, टू अपन फिफ्थ इंटू सिक्सटी, ठीक है, फाइव वन जार फाइव, ट्वेल्व फाइव जार सिक्सटी, तो ट्वेल्व टू जार ट्वेंटी फोर। ओके, हमारे पास ट्वेंटी फाइव एम्प्लॉय आ गए किसमें, ऑफिसर ग्रेड में, और ट्वेंटी फोर एम्प्लॉय आ गए हमारे पास क्लर्क ग्रेड में, बट टोटल हमारे पास कितना था, सिक्सटी था, ठीक है। तो इसका मतलब हमारे पास टोटल कितने बच गए, तो हम इन दो को प्लस करेंगे, ठीक है, तो हमारे पास कितना बनेगा, ट्वेंटी फाइव प्लस ट्वेंटी फोर कितना बन रहा है, ये हमारे पास बन रहा है फोर्टी नाइन। तो आपने क्या करना है, फोर्टी नाइन माइनस सिक्सटी करना है, तो यहां पे लिखो सिक्सटी माइनस फोर्टी नाइन, ठीक है, तो हमारे पास बचेगा इलेवन, तो हमारे पास बच गया इलेवन। अब आपने क्या करना है, पूरे अच्छे से समझो इसको, आपने लिखना है eleven units, eleven units is equal to eleven units जो है ना वो आएगा हमारे पास जो रिमेनिंग एम्प्लॉयज थे, तो रिमेनिंग एम्प्लॉयज हमारे पास थे फिफ्टी फाइव, क्या थे, फिफ्टी फाइव। आपने लिखना है eleven units is equal to fifty five. अब इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन फाइव जार फिफ्टी फाइव, तो वन यूनिट जो है किसके बराबर आ रहा है, फाइव के बराबर आ रहा है, ठीक। तो हमारे पास जो एलसीएम निकला था वो सिक्सटी निकला था, हम क्या करेंगे सिक्सटी मल्टीप्लाई बाई फाइव, तो हमारे पास आ गया three hundred, which is the required answer. तो हमारे पास बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। इसको मैं एक बार फिर समझाऊंगा। देखिए आपने क्या करना है, आपने देखना है कि कहां कहां हमारे पास क्या क्या एम्प्लॉयज हैं। हमारे पास five upon twelfth part employee का ऑफिसर ग्रेड है, ठीक, उसके बाद two upon fifth part employee का क्लर्क ग्रेड है, ओके, और रिमेनिंग हमारे पास फिफ्टी फाइव है। तो आपने क्या करना है, इन दो को लिया, इन दो को आपने लिखा, यहां पे आपने इनका एलसीएम निकाला, ठीक है। फिर जो एलसीएम है ना इसका आपने फाइव अपन ट्वेल्थ पार्ट निकाला, वो कैसे मैंने आपको, आपको निकालना मैंने समझा दिया यहाँ पे, ठीक है। इसी तरह से सिक्सटी का टू अपन फिफ्थ पार्ट भी निकाल दिया, ठीक। फिर आपने क्या करना है, उनको यहां पे लिखना है, इन दो को प्लस करके इसमें से सब्ट्रैक्ट करना है और लिखना है कि रिमेनिंग कितना रहा आपको, ठीक है। तो आपने क्या किया, eleven units is equal to fifty five, यानी कि जो हमारे पास रिमेनिंग एम्प्लॉइज थे, ठीक, तो इसको आपने सिंप्लीफाई किया, फिर आपने जो है सिक्सटी को इसके साथ मल्टीप्लाई करके आपके पास आंसर आ गया। ये ट्रिक आपको याद रखनी है, बहुत काम की ट्रिक है, बहुत आपको काम आएगी।
बिल्कुल सेम इसी तरह से हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू है। इसको आप पहले खुद ट्राई करो, ठीक है। अब देखो क्या आपसे निकल रहा है क्वेश्चन या नहीं निकल रहा है। वीडियो को पॉज करके खुद ट्राई करो इसको पहले। तो देखिए मैं आपको करके सिखाता हूं क्या है। हमारे पास एक पर्सन है, वो इन्वेस्ट करता है seven upon twentieth part of his money in bank A, ठीक है। फिर फाइव अपान एटीन पार्ट वो बैंक बी में करता है एंड रिमेनिंग 93 करोड़ वो बैंक सी में डालता है, ठीक है। तो हमने करनी है फाइंड द टोटल इन्वेस्टमेंट। तो हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे सेवन अपान ट्वेंटी फोर, ठीक है, और फाइव अपान एटीन, ठीक है। अब हमने इनका क्या करना है, एलसीएम इस सर्कल में लिखना है। तो एलसीएम हमें पता नहीं है इनका, तो हम फटाफट से यहाँ पे इनका एलसीएम निकाल देंगे, ठीक है। ट्वेंटी फोर और एटीन दोनों टू से होते हैं, ठीक है। तो टू नाइन ज़ार एटीन, अब ये टू से हो रहे हैं, टू सिक्स ज़ार, सॉरी अभी थ्री से होंगे, टू फोर ज़ार, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, थ्री थ्री ज़ार नाइन, ठीक। तो अब इनको करो two into three into four into three, three two ज़ार सिक्स, सिक्स थ्री ज़ार एटीन, एटीन फोर ज़ार सेवेंटी टू, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ गया, सेवेंटी टू आ गया। ओके, अब अब आपने क्या करना है, सेवेंटी टू का सेवेंथ अपान ट्वेंटी फोर्थ पार्ट निकाल देना है, ठीक है। तो आप इसको कैसे निकालोगे, फटाफट जल्दी करो यहाँ पे आप इंटू सेवेंटी टू, ठीक है। अब ट्वेंटी फोर वन जार ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर थ्री जार सेवेंटी टू, ठीक है। तो सेवन थ्री जार ट्वेंटी वन, ओके। तो हमारे पास आ गया ट्वेंटी वन, ओके। इसी तरह से यहाँ पे अब मैं यहाँ पे डायरेक्ट कर दूंगा, ठीक है। आपको पता चल गया ना हम कैसे करते हैं। तो एटीन वन जार एटीन, ठीक है, तो एटीन फोर जार सेवेंटी टू, ठीक है। तो फिर उस फोर से इससे मल्टीप्लाई करोगे, फाइव फोर जार ट्वेंटी। अगर नहीं आ रहा है समझ तो फिर मैं आपको एक बार समझाता हूं यहाँ पे, five upon eighteen multiply by seventy two, ठीक है। तो एटीन वन जार एटीन, एटीन फोर जार सेवेंटी टू, तो फाइव फोर जार ट्वेंटी, इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा। अब देखिए हमारे पास इन दोनों को प्लस करो तो हमारे पास कितना बनेगा, फोर्टी वन बनेगा, फोर्टी वन। तो फोर्टी वन को आपने यहां से माइनस करना है, तो सेवेंटी टू माइनस फोर्टी वन कितना बचा हमारे पास, वन थ्री, यानी कि थर्टी वन। तो थर्टी वन, इसका मतलब हमारे पास thirty one units is equal to remaining कितने थे हमारे पास, नाइनटी थ्री करोड़, ठीक है ना, तो नाइनटी थ्री करोड़, ठीक है। अब थर्टी वन वन जार थर्टी वन और थर्टी वन थ्री जार, ठीक है, थर्टी वन थ्री जार नाइनटी थ्री, तो वन यूनिट हमारे पास किसके बराबर आ गया, वन यूनिट आ गया हमारे पास थ्री के बराबर, ठीक। अब हम क्या करते हैं, सेवेंटी टू मल्टीप्लाई बाई थ्री, तो सेवेंटी टू मल्टीप्लाई बाई थ्री, ठीक है, तो ये हमारे पास बनेगा two hundred sixteen crore, which is the required answer. So B option is the correct answer.
नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, in a school three upon seventh part students are interested in football, ठीक है, three upon seventh part students जो इंटरेस्टेड है फुटबॉल में, three upon fourth part of remaining students are interested in cricket. अभी तक हमारे पास क्या होता था, हमारे पास सीधा गिवन होता था, जिस तरह से हमारे पास पहले क्वेश्चन में था five upon twelfth part employ officer grade है, ठीक है, उसके बाद two upon fifth part employ, जैसे मैं आपको बताता हूं यहां पे क्या था, सिर्फ इतने पार्ट हमारे पास एम्प्लॉय थे और इतने पार्ट हमारे पास क्या थे, क्लर्क ग्रेड थे। लेकिन यहां पे हमारे पास क्वेश्चन में थोड़ा ट्विस्ट है, वो ट्विस्ट क्या है, वो है ये जो रिमेनिंग स्टूडेंट्स है ना, ये हमारे पास ट्विस्ट है। ये ट्विस्ट क्या है, मतलब सेवन अपान थ्री पार्ट्स हमारे पास स्टूडेंट्स क्या है वो इंटरेस्टेड है फुटबॉल में। उसके बाद जो बाकी बच रहे हैं, ठीक है, जो बाकी बच रहे हैं उनमें से थ्री अपान सेवेंथ पार्ट जो है वो इंटरेस्टेड किसमें है, वो क्रिकेट में इंटरेस्टेड है, and remaining eighty students are interested in hockey, ठीक है। हमने निकालना है टोटल स्टूडेंट्स। अब इसमें क्या करना है, इसको भी हमने पहले वैसे ही लिखना है थ्री अपान सेवन, ठीक है। उसके बाद अब देखिए थ्री अपान सेवन है, हम जानते हैं टोटल हमारे पास वन होता है, होता है कि नहीं होता है। अब देखिए थ्री अपान सेवन को हम क्या प्लस करेंगे कि हमारे पास वन बनेगा। अब देखिए जब ऊपर से भी सेवन बनेगा ना तब जाके वन बनेगा ना ये, ओके। तो ऊपर से सेवन कब बनेगा, जब हम लिखेंगे फोर बाई सेवन, because नीचे से सेवन, फोर प्लस थ्री सेवन, तो तब बनेगा हमारे पास वन। हम जानते हैं फ्रैक्शन में, इंप्रॉपर फ्रैक्शन में टोटल हमारे पास वन होता है, ठीक। देखिए अब हमारे पास है थ्री बाई सेवन आ गए हमारे पास फुटबॉल खेलने वाले, इसका मतलब बाकी कितने बच गए, बाकी हमारे पास बच गए फोर बाई सेवन, ठीक है। तो हम लिखेंगे four by seven multiply by इसका थ्री बाई फोर्थ पार्ट है, तो इसलिए हम लिखेंगे इसको थ्री बाई फोर। बस ये चीज इसमें आपको याद रखनी है, बस बाकी कुछ भी नहीं है। तो यहां पे हमारे पास क्या हो गया, ये फोर ये फोर कैंसिल हो गया, तो ये भी बन गया थ्री बाई सेवन, तो ये भी बन गया थ्री बाई सेवन। तो यहां पे एलसीएम क्या निकलेगा, एलसीएम लिखते हैं हम, तो एलसीएम हमारे पास निकलेगा सेवन, ठीक है। अब three by seven into seven करोगे तो हमारे पास सेवन सेवन कैंसिल हो जाएगा, तो थ्री बचेगा, ठीक है। यहां पे भी थ्री बाई सेवन है तो यहां पे भी थ्री बचेगा, ठीक। अब हमारे पास थ्री प्लस थ्री कितना होता है, सिक्स, तो सेवन माइनस सिक्स तो वन, ठीक है। ये हमारे पास रिमेनिंग है, इसका मतलब one unit is equal to remaining हमारे पास कितना है, रिमेनिंग एटी स्टूडेंट्स, तो one unit is equal to eighty. इसका मतलब हमें क्या करना है, एट्टी को मल्टीप्लाई करेंगे हम सेवन के साथ, तो एट्टी मल्टीप्लाई बाय सेवन, तो हमारे पास कितना बनेगा, seven six sir sorry eight six eight seven sir fifty six, तो five hundred sixty is the required answer. So D option is the correct answer. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, अच्छे से समझिएगा इनको और एग्जामिनेशन में आते हैं।
अब देखिए नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, a person seven upon fifteenth part of his journey by train. एक पर्सन है उसने चला अपनी जर्नी सेवन अपान फिफ्टीन पार्ट किससे, ट्रेन से। One upon fourth part of remaining, बस यहां पे भी रिमेनिंग आ गया। जब भी रिमेनिंग आ गया तो आपने क्या करना है, मैं बताता हूं आपको क्या करना है। जैसे हमने इस वाले क्वेश्चन में किया बस वैसे ही करना है आपने। अगर रिमेनिंग नहीं आएगा तो जिस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू किए ना उसी तरह से आपने करने हैं, ठीक। तो अब हम करते हैं इसको, कैसे करेंगे हम, देखिए हमने लिखा सेवन अपान फिफ्टीन, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या है, ये ट्रेन वाले हैं, इसको मैं लिखता हूं टी, ठीक, याद रखने के लिए आपको। अब देखिए सेवन अपान फिफ्टीन हमने क्या किया, बाई ट्रेन चला, तो इसका मतलब रिमेनिंग कितना रहा। अब देखिए सेवन अपान फिफ्टीन है, टोटल हमारे पास वन होना चाहिए। अब हम इसको क्या प्लस करेंगे कि वन बनेगा। अब यहां पे सेवन है तो eight, because eight plus seven fifteen, ठीक है ना, because ऊपर से भी फिफ्टीन बनना चाहिए नीचे से भी फिफ्टीन बनेगा, तभी वो कैंसिल होकर वन बनेगा ना। सो, हमारे पास जो बाकी बचा वो बचा एट बाई फिफ्टीन, ठीक है। और यहां पे है वन फोर्थ और इसका क्या है वन फोर्थ है, तो multiply by one by four, okay. तो हमारे पास है फोर वन जार फोर, फोर टू जार एट, तो हमारे पास क्या बना टू बाई फिफ्टीन। अब यहां पे seven by fifteen, two by fifteen, तो एलसीएम हमारे पास क्या है, एलसीएम हमारे पास है फिफ्टीन, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब इसको इसको जब हम कैंसिल आउट करेंगे मतलब मल्टीप्लाई करेंगे, फिफ्टीन का सेवंथ अपन फिफ्टीन पार्ट निकालेंगे तो ये ये फिफ्टीन कैंसिल, हमारे पास सेवन, ठीक, और यहां पे हमारे पास बचेगा टू, बचेगा कि नहीं बचेगा, ठीक है। अब सेवन प्लस टू नाइन, तो नाइन से ये फिफ्टीन में से नाइन सब्ट्रैक्ट करो तो आपके पास कितना आएगा, आपके पास आएगा सिक्स। इसका मतलब ये होगा कि six units is equal to remaining हमारे पास वन ट्वेंटी, ठीक है। अब सिक्स वन जार सिक्स और ट्वेंटी सिक्स जार वन ट्वेंटी, तो वन यूनिट हमारे पास हो गया ट्वेंटी, ओके। तो हमारे पास है fifteen, so fifteen multiply by twenty, ठीक है। तो हमारे पास कितना आता है, यह तो हमारे पास थ्री हंड्रेड, तो which is the required answer. Hope आपको अच्छे से समझ आ रहा है। अगर आपको कहीं पे भी कोई भी डाउट है मैं आपके लिए अवेलेबल हूं। अब यहां पे हमने क्या किया, मिक्स्ड फ्रैक्शन वाला क्वेश्चन लिया है। A person spent twenty five is to five upon twelve percent of his income on food, forty three is to four upon fifteen percent on rent and twenty one is to seven upon thirty percent on medicine, and remaining उसको बचता है फिर फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी। अब यहां पे आपको सबसे पहले एक चीज याद रखनी है, जो फ्रैक्शन है वो इक्वल होती है मतलब वन के, मतलब उसका जो हाईएस्ट पार्ट होता है इंप्रॉपर फ्रैक्शन का वो वन होता है, ठीक। और जो हमारे पास परसेंट Percentage है ना, इसका मैक्सिमम परसेंट आपके पास कितना होता है, हंड्रेड परसेंट होता है, ठीक है, आपको अच्छे से पता है। बस ये चीज आपने याद रखनी है। अब हम इसको कैसे करेंगे, अब देखिए एक पर्सन है, उसने अपना खर्चा किया इतना इनकम फूड पे, फिर इतना उसने रेंट पे किया, फिर इतना उसने मेडिसिन पे किया। इसका मतलब हम सबसे पहले निकालेंगे कि टोटल खर्चा उसको हुआ कितना, ओके। तो हम कैसे करेंगे, हम लिखेंगे 25 is to five upon twelve, ठीक, plus 43 is to four upon fifteen plus 21 is to seven upon thirty. Okay, इसको हम शॉर्ट ट्रिक के साथ करते हैं। 25 प्लस 43 प्लस 21, इन तीनों को प्लस करो साइड में तो हमारे पास आएगा 87, ठीक है। फिर आपने क्या करना है, प्लस, अब इनको प्लस करो साइड में, five upon twelve plus four upon fifteen plus seven upon thirty, ठीक है। इसका एलसीएम निकालो फटाफट से। तो मुझे पता है इसका एलसीएम क्या है, इसका एलसीएम हमारे पास है 60, ठीक है। अब 12 को क्या मल्टीप्लाई करोगे 60 आएगा, फटाफट से करो तो 12 फाइव जार सिक्सटी, तो ऊपर से भी 5 करो, फाइव फाइव जार ट्वेंटी फाइव प्लस 15 को क्या मल्टीप्लाई करोगे 60 आएगा, 4 करोगे मल्टीप्लाई तो ऊपर से भी 4 करो, फोर फोर जार सिक्सटीन। अब 30 को क्या मल्टीप्लाई करोगे 60 आएगा, 2, ठीक है, तो ऊपर से भी करो तो सेवन टू जार फोर्टीन, ठीक है। तो हमारे पास आ गया 87 प्लस, इनको प्लस करिएगा, ठीक है, तो हमारे पास आ गया ये 55 बाई सिक्सटी। अब यहां पे प्लस है तो इसको हम लिख सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया था 87 is to fifty five upon sixty, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं इसमें। अब देखिए इलेवन फाइव हज़ार फिफ्टी फाइव, ठीक है, और ट्वेल्व फाइव हज़ार सिक्सटी, तो हमारे पास बचेगा eighty seven into eleven upon twelve, sorry eighty seven, ठीक। अब देखिए यहां पे आपको एक चीज याद रखनी है, हमें पता है कि Percentage कितना होता है, 100 होता है, बट यहां पे कितना है, 87 है। इसका मतलब बाकी कितना बचा, बाकी हमारे पास बचा 13, ठीक है, कितना बचा हमारे पास 13। लेकिन अब 13 में से 11 अपान 12 पार्ट भी है, ठीक है, इसका मतलब अब हमारे पास जो ओरिजिनल बचेगा वो बचेगा हमारे पास 12 बचेगा, ठीक है। अब जो 1% है, जो 1 हमारे पास था, जो 1 था उसमें 11 अपान 12 यहां पे है, ठीक है। हमने देखना है कि रिमेनिंग कितना है, ठीक है, क्या देखना है हमने, रिमेनिंग कितना है। तो रिमेनिंग कहां से निकलेगा, अब 11 अपान 12 यहां पे है तो 11 अपान 12 को हम 1 कैसे बनाएंगे, तो 11 अपान 12 प्लस क्या करेंगे, तो प्लस करेंगे 1 बाई ट्वेल्व, ठीक है। तो ये जो 1 बाई ट्वेल्व है ना, तो इसको हम लिखेंगे यहां पे, बस ये हो गया। तो ये हो गया हमारे पास यूनिट्स। तो ये यूनिट्स किसके इक्वल आएगा, 12 अपान 1 अपान 12 किसके इक्वल आएगा, ये इन्होंने लिखा था रिमेनिंग इज इक्वल टू 1450, तो बस मैंने लिखना है 1450, ठीक। तो इसको सिंप्लीफाई करो आप, तो इसको हम कैसे करते थे, इसको इसको मल्टीप्लाई करो, 12 मल्टीप्लाई बाई 12 होता है 144 प्लस 1, तो हमारे पास 145 अपान 12 is equal to ठीक है, अब यहाँ पे कैंसिल होगा, forty one forty five one जा one forty five, one forty five ten जा, ठीक है। तो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करो तो वन यूनिट्स, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास वन बचेगा ना, तो one units is equal to इसको और इसको मल्टीप्लाई होती है, ठीक है, तो हमारे पास बचेगा वन ट्वेंटी, ठीक है। यहाँ पे आपको एक चीज याद रखनी है, आप बताते हो कि ये कट क्यों कर रहा है, जो ऊपर ऊपर वाले होते हैं ना वो कट होते हैं जब इज इक्वल टू बीच में होता है, और नीचे और ऊपर वाला ये मल्टीप्लाई होते हैं जब इज इक्वल टू बीच में होता है, ठीक है। तो वन यूनिट्स हमारे पास आ गया वन ट्वेंटी। सिंस यहाँ पे हमारे पास Percentage है, हम जानते हैं कि यहाँ पे वन है लेकिन हमने निकालना है हंड्रेड का, तो हम क्या करेंगे वन ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो हमारे पास क्या बनेगा ट्वेल्व हंड्रेड, ठीक है। तो twelve hundred is the required answer. तो ये थे आज के हमारे कुछ क्वेश्चन। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड क्लासमेट के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.